Yeah, yeah, yeah.
पिछले वीडियो में हमने समझा कि Conditional Statements क्या होते हैं। Scratch में इफ़ देन एक कंडीशनल स्टेटमेंट है। अगर इस कंडीशनल स्टेटमेंट में जो हमने बूलियन एक्सप्रेशन दिया है, अगर वो ट्रू है तो उस कंडीशनल स्टेटमेंट के अंदर जो कमांड्स हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी, और अगर जो बूलियन एक्सप्रेशन है वो फॉल्स है तो जो हमारा प्रोग्राम है वो Conditional Statements के अंदर की कमांड्स को इग्नोर करके उसके आगे जो भी कमांड्स हैं उनका एग्जीक्यूशन शुरू कर देगा। Scratch में एक और कंडीशनल स्टेटमेंट है इफ़ एल्स। इस स्टेटमेंट में अगर जो भी बूलियन एक्सप्रेशन हमने दिया है अगर वो ट्रू है तो जो इफ़ के अंदर जो भी कमांड्स हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी और एल्स के अंदर जो कमांड्स हैं प्रोग्राम उनको इग्नोर कर देगा। और अगर इफ़ एल्स कंडीशनल स्टेटमेंट में जो बूलियन एक्सप्रेशन है वो फॉल्स है तो जो इफ़ के अंदर कमांड्स हैं कंप्यूटर प्रोग्राम उनको इग्नोर करके जो भी एल्स के अंदर कमांड्स हैं उनको एग्जीक्यूट कर देगा। Conditional Statements के अलावा हमने Nested Statements भी समझे। Nested Statements होते हैं जब हम एक से ज़्यादा Conditional Statements को ग्रुप कर देते हैं, जैसे इस प्रोग्राम में जो फॉरएवर लूप के अंदर दो इफ़ देन Conditional Statements हैं वो कह रहे हैं कि ये जो sprite है अगर रेड कलर ब्लैक को टच कर रहा है तो sprite 20 डिग्रीज लेफ्ट मुड़ जाएगा, और अगर पर्पल कलर ब्लैक को टच कर रहा है तो sprite 20 डिग्रीज राइट मुड़ जाएगा। Conditional Statements और Nested Statements को यूज़ करते हुए हम एक रोबोटिक कार Scratch में बना सकते हैं जो ऑटोमेटिकली एक ब्लैक track को फॉलो करेगी। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे शायद आपने रोबोटिक कार्स में देखा होगा कि वो इंफ्रारेड सेंसर यूज़ करते हुए एक ब्लैक track को ऑटोमेटिकली फॉलो कर लेती हैं। हम Scratch प्रोग्राम में इसी किस्म की एक रोबोटिक कार बनाएंगे जिसमें दो सेंसर्स लगे हैं और इन सेंसर्स की सहायता से जो हमारी गाड़ी है वो ऑटोमेटिकली एक ब्लैक track को फॉलो करती है। इवन ब्लैक track जो मर्जी हो, हमारी गाड़ी ऑटोमेटिकली सेंसर्स को यूज़ करते हुए उसी track पर चलती रहेगी।
तो हम ये दो if statements use करते हुए एक नेस्टेड स्टेटमेंट बनाएंगे, जो कि ये सिंपल सा जो प्रोग्राम है वो इस किस्म की रोबोटिक कार बना देगा। हम Scratch में स्प्राइट्स में जाके एक कार की sprite अपलोड कर रहे हैं, जो कि मैंने Pixabay से ली है। ये कार की sprite लेके हम पुरानी जो sprite है इसको डिलीट करके हम कॉस्ट्यूम्स में जा रहे हैं और हम ये जो कार है हमारी इसको पहले कन्वर्ट टू वेक्टर कर देते हैं और इसको सिलेक्ट करके फिर हम फेसिंग 90 डिग्रीज कर देते हैं, सच that जब हम कहेंगे कि डायरेक्शन is 90, हमारी गाड़ी इस तरफ जो है फेस कर रही है। जब आप Scratch में अपनी स्प्राइट्स बनाते हैं तो एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जो कैनवस है उस कैनवस का सेंटर पॉइंट ये है, ये जो गन का टारगेट जैसा है, और हम चाहते हैं कि हम जो भी sprite बनाएं हम उसको इस सेंटर से अलाइन कर दें। एक जो कैनन फायरिंग वाला मैंने प्रोग्राम बनाया था, आप में से कई लोगों ने कहा कि जो बुलेट है वो कैनन से अटैच नहीं हो रही है। वो इसलिए नहीं अटैच हो रही है क्योंकि या तो आपने जो कैनन ड्रॉ करी वो अलाइन नहीं करी कैनवस के सेंटर से, या जो आपने बुलेट ड्रॉ करी उसको नहीं अलाइन किया। तो Scratch में स्प्राइट्स बनाते वक्त इस बात का ध्यान रखना चाहिए। अब हम इसका साइज़ छोटा कर देते हैं और हम बैकड्रॉप में जाके सड़क जो है उसको पेंट कर लेते हैं। तो पहला इजी रखते हैं, हम एक ब्लैक कलर की जो सड़क है उसको पेंट कर रहे हैं। हम sprite में जाके sprite की कोडिंग करते हैं, पर हमारे को सबसे पहले अपनी इस गाड़ी में दो सेंसर्स ऐड करने हैं, जो हम सेंसर्स यहाँ साइड में लगाएंगे और वो if then Conditional Statements use करते हुए देखेंगे कि कब जो गाड़ी की एज है वो इस ब्लैक रोड को छू रही है। तो अब हमारे, हमारी गाड़ी में हमने ये दो सेंसर ऐड कर दिए हैं, एक ऑरेंज कलर का, एक ग्रीन कलर का। इन दोनों सेंसर्स के कलर्स जो हैं वो डिफरेंट होने चाहिए क्योंकि तभी जो हमारा प्रोग्राम का लॉजिक है वो काम करेगा। अब हम इस गाड़ी की प्रोग्रामिंग करते हैं। तो हम कोड में जाके हम इसेंशली, अ, प्रोग्राम ये लिखना चाहते हैं कि जब ये गाड़ी चलेगी, अगर ये ऑरेंज सेंसर ब्लैक को टच करेगा हमारी गाड़ी को लेफ़्ट मुड़ जाना है, और अगर जो ग्रीन सेंसर है वो टच करेगा तो हमारी गाड़ी को राइट मुड़ जाना है। तो हम इवेंट्स में जाके व्हेन ग्रीन फ्लैग क्लिक्ड, सबसे पहले हम चाहते हैं कि जब हम शुरू करें तो हमारी गाड़ी की ये पोजीशन हो। इस गाड़ी की इस वक्त कोऑर्डिनेट्स हैं एक्स सिक्स और वाई माइनस हंड्रेड एंड सिक्सटीन, और ये गो टू एक्स और वाई में सेम कोऑर्डिनेट्स हैं। तो हम कह रहे हैं when green flag is clicked go to these coordinates. फिर हम कह रहे हैं कि पॉइंट इन 90, which means जिस डायरेक्शन में अभी गाड़ी है, गाड़ी जब भी हम ग्रीन फ्लैग प्रेस करें इसी डायरेक्शन में पॉइंट करें।
उसके बाद हम कंट्रोल में जाके अपना पहला Conditional Statement ला रहे हैं और हम सेंसिंग में जाके एक बूलियन एक्सप्रेशन ला रहे हैं when one colour is touching another colour. हम फर्स्ट कलर जो है वो हम सेंसर का कलर पिक करना चाहते हैं, तो हम कह रहे हैं कि जब ये ऑरेंज कलर जो है वो track के ब्लैक कलर को छुएं, तो ये हमारा बूलियन एक्सप्रेशन बना। तो हम चाहते हैं कि अगर ऐसा हो गाड़ी जो है वो लेफ़्ट की तरफ मुड़ जाए। तो अभी हम कह रहे हैं टर्न लेफ्ट 15 डिग्रीज, इसको हम बाद में चेक कर सकते हैं कि एग्जैक्टली कितने डिग्रीज हमें मोड़ना है। और दूसरी जो Conditional Statement हम बना रहे हैं, हम कह रहे हैं कि जो दूसरा सेंसर है ग्रीन, अगर वो ब्लैक को छुएं तो गाड़ी जो है वो राइट 15 डिग्रीज मुड़ जाए। और हम इन दोनों Conditional Statements को प्रोग्राम में चाहते हैं कि ये कॉन्स्टेंटली हमेशा चेक होती रहें ये दो कंडीशंस, इसलिए हम इसको एक फॉरएवर लूप में डाल रहे हैं। तो अभी हमारी कमांड कह रही है कि अगर ऑरेंज कलर का ब्लैक को छू रहा होगा, यानी ऑरेंज सेंसर ब्लैक को छुएगा, तो हमारी, हमारी गाड़ी लेफ्ट मुड़ जाएगी 15 डिग्री, और अगर ग्रीन सेंसर ब्लैक रोड को छुएगा तो हमारी गाड़ी जो है राइट मुड़ जाएगी 15 डिग्रीज। और ये जो भी होता रहेगा कॉन्स्टेंटली गाड़ी जो है वो 10 स्टेप्स आगे बढ़ती जाएगी while checking for these two conditions. तो ये प्रोग्राम को हम टेस्ट करते हैं। तो हमारी जो गाड़ी है वो ऑटोमेटिकली एक ब्लैक रोड पे चल रही है। हम बैकड्रॉप में जाके एक नई कॉस्ट्यूम पेंट करते हैं। तो ये ठीक चल रहे हैं। हो सकता है कि अगर आप जो track ड्रॉ करें वो बहुत ज़्यादा शार्प हो तो ये गाड़ी नहीं चलेगी। तो इन विच केस आपको या तो ये एंगल्स को ट्वीक करना पड़ेगा, और अगर आप चाहते हैं कि ये गाड़ी फास्ट जाए तब भी एक सर्टन स्पीड तक ये सेंसर्स जो हैं वो ठीक चलेंगे, उसके ऊपर नहीं। तो फॉर एग्जांपल अगर मैं इसकी स्पीड लेट्स से 20 करता हूँ तो हम टेस्ट करके देख सकते हैं। तो 20 की स्पीड पे ये गाड़ी उस कंडीशन को उतनी फास्ट नहीं डिटरमिन कर पाई। तो मेरा कहने का मतलब है कि जब आप प्रोग्राम लिखेंगे तो आपको ये सारी जो कंडीशंस हैं वो डिपेंड करेंगी कि आपने track जो है वो कितना कॉम्प्लिकेटेड बनाया है या कितने शार्प टर्न्स उसमें दिए हैं, उसके हिसाब से ये प्रोग्राम काम करेगा या नहीं करेगा। तो आप Nested Conditional Statements बना के इस किस्म के प्रोग्राम्स लिख सकते हैं जहाँ पर मल्टीपल कंडीशंस चेक हो रही हैं और जो sprite है फिर वो प्रोग्रामिंग लॉजिक फॉलो कर रहा है।